कैसे हो कैसे हो? आज हम सीखेंगे मेरी फेवरेट Navratri की dish that is sabudana khichdi. पहले आप तेल लेके उसमें मूंगफली सौते करके साइड कर लो, फिर आलू सौते कर लो और मूंगफली वापस डाल दो उसी कढ़ाई में। फिर साबूदाना जो आपको धो के रखना है पहले से ही, उसको अपनी कढ़ाई में डाल दो जब आपके पोटैटोज़ जो है वो थोड़ी क्रिस्पी हो जाए। और फिर हम डालेंगे इसमें मसाले तो हम डाल रहे हैं नमक और नमक के बाद हम डालेंगे लाल मिर्च, फिर हम डालेंगे काली मिर्च और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हम पानी। उसके बाद पानी डालने के बाद इसको अच्छे से थोड़ा सा मिक्स करके रख देंगे पकने। अब हम इसके अंदर डालेंगे चीनी। इससे क्या होएगा, थोड़ा सा खट्टा मीठा सा टेस्ट आता है जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। और फिर हम इसको वापस मिक्स कर देंगे। और बाय the way ये रेसिपी मेरी मम्मा ने बनाई है और मेरे को सीखने का बहुत मन था। उसके बाद आप इसको ढक के रख दो थोड़ी देर और फिर आप इसको कर लो सर्व। जो साबूदाना है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाना चाहिए, हार्ड नहीं होना चाहिए खाने में। और मैं इसको कर्ड के साथ खाना पसंद करती हूँ, तो मैंने कर्ड में थोड़ा सा भुना जीरा डाला है और मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी, खाऊंगी इसे अब। और ये ले रही हूँ अब मैं अपनी first bite and oh my god, जन्नत। चलो मिलते हैं बाद में, बाय बाय।